हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं tech guide. आज की इस वीडियो में हम दो नेक बैंड को कंपेयर करेंगे। पहला है C M F by Nothing neckband pro और दूसरा है realme की तरफ से आने वाला buds wireless three. दोनों आपको अंडर टू थाउजेंड में मिलेंगे। ऑफर ये सब तो ऑब्वियसली चेंज होता रहता है, लेकिन इन दोनों में से कौन सा परफेक्ट ऑप्शन रहेगा आपके लिए, आपके रिक्वायरमेंट के लिए, तो इन पॉइंट्स को आप देखना, इस वीडियो के साथ बने रहना और अच्छा लगेगा वीडियो तो लाइक भी करना। स्टार्टिंग विद डिजाइन, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों दोनों की लुक्स काफी अच्छी है, दोनों की बिल्ड क्वालिटी भी आपको काफी अच्छी देखने को मिलेगी। कलर ऑप्शंस ऑब्वियसली आपको मल्टीपल देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर से हमने जो ऑर्डर किया है वो आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं। और यहाँ पर से दोस्तों अगर हम लेंथ की बात करते हैं तो लेंथ वाइज ये दोनों सिमिलर है जो कि आप देख सकते हो। और जहां तक रही बात यहाँ पर जो बैंड है वो दोनों के बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है। और जहां तक रही बात दोस्तों बटन्स एंड कंट्रोल्स की, तो यहाँ पर से जो C M F by Nothing है उसमें आपको एक ही बटन मिलता है, वो मल्टी फंक्शनल है और इसी से आप प्ले, पॉज, नेक्स्ट ये सब सब कुछ कर सकते हैं। इनफैक्ट वॉल्यूम को भी इंक्रीज कर सकते हो इसे रोटेट करके। यहीं पर से आपको टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा और एक नोटिफिकेशन लाइट भी मिलता है और साथ ही साथ एक रीसेट करने का बटन भी दिया गया है। और realme की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको अलग अलग बटन्स मिलते हैं, गेम मोड ये सब स्विच कर सकते हो आप, एल ई डी नोटिफिकेशन है, वॉल्यूम अप डाउन के की मिलते हैं और बीच में आपको ना प्ले पॉज ये सब कर सकते हो, कॉल रिसीव कर सकते हो, कट कर सकते हो। और यहाँ पर से दोस्तों आपको मिल जाएगा एक टाइप सी का पोर्ट और दोनों ही ईयरबड के लेफ्ट साइड में आपको लोगो देखने को मिलता है सी एम एफ और realme का। और ईयरबड्स के तरफ की जो वायर की क्वालिटी है दोनों की काफी अच्छी है, अंदर के तरफ से रिजेस बनते हुए मिलेंगे दोस्तों। और यहाँ पर से ईयर टिप्स भी आप देख सकते हैं, दोनों में आपको मैग्नेट का सपोर्ट मिलता है। दोनों भाई काफी अच्छे क्वालिटी के मैग्नेट हैं। और यहाँ पर से इन ईयर वाले आपको ईयर कैनाल्स मिल जाते हैं, अलग अलग जो ईयर टिप्स मिलता है उसको आप यूज कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर से आपको नॉइस कैंसिलेशन ये सब सब कुछ देखने को मिलेगा। एक चीज का ध्यान रखना कि realme में आपको थर्टी डेसिबल का नॉइस कैंसिलेशन मिलता है और जो नथिंग है वो आपको फिफ्टी डेसिबल का नॉइस कैंसिलेशन देता है। तो ये जो पॉइंट है ये नथिंग को जाएगा दोस्तों। और जहां तक रही बात ऑडियो के एक्सपीरियंस की, तो ना इसके बारे में मैं थोड़ी देर के बाद आपको बताऊंगा। लेकिन जो एक इंपॉर्टेंट फीचर मुझे लगा कि आपको डुअल पेयरिंग का ऑप्शन दोनों ही डिवाइस में मिलता है। बट जब मैं टेस्ट कर रहा था तो realme में अगर आप कोई भी एक डिवाइस पे अगर सॉन्ग सुन रहे हो और दूसरे डिवाइस में जो कनेक्टेड डिवाइस है आपका उसमें अगर कॉल आता है तो पहले डिवाइस में पॉज हो जाता है, फिर आप कॉल पे बात करो, कट करोगे तो फिर ये प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर ना ये ऑप्शन मुझे अच्छा लगा। लेकिन यहीं पर से जब हम नथिंग की बात करते हैं तो एक डिवाइस में मैंने कनेक्ट करके वीडियोस देखना स्टार्ट किया था, दूसरे में भी कनेक्टेड था, लेकिन जब कॉल आया तो पहले का ऑडियो तो नहीं आ रहा था लेकिन वीडियो कहीं ना कहीं चल रहा था, पॉज नहीं हुआ था। तो ये चीज़ को फिक्स करने की जरूरत कहीं ना कहीं मुझे फील हुई एंड I believe ये सॉफ्टवेयर अपडेट के माध्यम से फिक्स हो सकता है। और वैसे डुअल पेयरिंग का काम ना बहुत ज़्यादा यूज में इसलिए भी आता है क्योंकि कई लोगों के लैपटॉप होते हैं और मोबाइल फोन होते हैं, तो दोनों से आप कनेक्ट करोगे तो ये सब चीज़ों को यूज करना बेहद ज़रूरी होता है। यहीं पर से दोस्तों अगर बात करते हैं दोनों के ऑडियो एक्सपीरियंस की, तो मैं आपको डायरेक्टली इतना बोलूंगा कि अगर आप दोनों को साइड बाय साइड जब सुनोगे ना तो ही आप अंदाजा लगा पाओगे कि भाई कहां पर फर्क आ रहा है। तो देखो realme में ना आपको अगेन बेस ये सब के ऑप्शन मिलते हैं, आप उसको ट्विक कर सकते हैं। इनफैक्ट आपको नथिंग में भी ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। बट ऑनेस्टली अगर मैं आपको बताऊं एकदम शॉर्ट एंड सिंपल, ज्यादा घुमा फिरा करके नहीं, मुझे ना realme थोड़ा सा अच्छा फील हुआ एज कंपेयर टू नथिंग।
तो Realme के ट्विनिंग या ये कह लो जो बेस है, ट्रेबल है या वोकल्स है, वो थोड़े अच्छे फील होते हैं। और इनफैक्ट यहाँ पर से अगर आप लाउडनेस की भी बात करते हैं तो Realme मुझे थोड़ा बेटर लगा एज कंपेयर टू जो नथिंग है। तो ये चीज़ है। और यहाँ पर एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि ये दोनों डिवाइसेस को मैंने खुद से खरीदा है, यहाँ पर ब्रांड की तरफ से ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है। तो जो भी पॉइंट्स है दोस्तों वो मैं आपको ना एकदम ब्लंटली जो भी मुझे दिख रहा है वही मैंने आपके साथ शेयर किया, सारे पॉइंट्स को मैंने यहाँ पर नोट किया है। तो अगर आपको ये चीज़ अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अब दोनों डिवाइसेस के अगर बैटरी की बात करते हैं तो Realme claim करता है फोर्टी आवर्स तक का बैकअप और यहाँ पर जो नथिंग है वो थर्टी सेवन आवर्स तक का बैकअप क्लेम करता है। अब चलो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ टेस्ट करते हैं कि माइक की क्वालिटी कैसी मिलती है दोनों डिवाइस की।
तो अभी फिलहाल जो ऑडियो आप सुन पा रहे हैं वो है realme buds wireless three का आउटपुट, और आपको एक्सपीरियंस कैसा मिल रहा है नॉर्मल कंडीशन में, लाइक यहाँ पर कोई भी नॉइज इधर उधर से नहीं आ रहा है, रूम कंडीशन के हिसाब से आपको कैसा एक्सपीरियंस मिल रहा है वो आप बेहतर जज कर सकते हो। हालांकि हाँ, आर्टिफिशियली मैं क्रिएट करता हूँ एक ट्रैफिक कंडीशन, तो यहाँ पर आपको सुनाई देगा। तो अभी फिलहाल आप मान के चलो मैं ट्रैफिक में हूँ, हालांकि रूम पे ही हूँ, बट स्टिल मतलब आर्टिफिशियली यहाँ पर क्रिएट किया गया है, तो इस हिसाब से कैसा यहाँ पर ऑडियो एक्सपीरियंस आ रहा है आपको आइडिया मिल रहा होगा। तो मैं अभी फिलहाल बाहर नहीं जा रहा था, इसी वजह से मैंने सोचा चलो रूम पे ही बैठ करके ऐसा करते हैं। आपको ये चीज कैसा लगा बताना मुझे कमेंट बॉक्स में। और अभी जो आप ऑडियो सुन पा रहे हो दोस्तों वो है C M F by Nothing neckband Pro का ऑडियो सैंपल। मैं नॉर्मल रूम पे ही हूँ और उस हिसाब से नॉर्मल कंडीशन में विदाउट एनी बैकग्राउंड नॉइज ज्यादा नहीं आ रहा है, उस हिसाब से ऑडियो एक्सपीरियंस कैसा है। मैं अपना जो वॉइस है ना, वोकल्स, उसका लाउडनेस बिल्कुल नहीं बढ़ाया हूँ। अब चलो यहाँ पर से टेस्ट करते हैं आर्टिफिशियली कि भाई यहाँ पर से अगर हम लेट सपोज ट्रैफिक में रहेंगे तो कैसा एक्सपीरियंस मिलेगा। तो आप यहाँ पर से सुन सकते हो, आर्टिफिशियली क्रिएटेड है, तो रूम पे ही बैठ के मैं ऐसा कुछ कर रहा हूँ, तो आपको बेहतर आइडिया तो मिल ही रहा होगा। बाकी आप तो बेहतर जज कर ही सकते हो, अभी तक आपको पता चल गया होगा कि Realme बेहतर आपको ऑडियो दे पाता है या C M F by Nothing.
तो ऑडियो का एक्सपीरियंस तो आपने कर लिया होगा। अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो भाई माइक की क्वालिटी नो डाउट आपको Realme की बेहतर मिलती है। यहाँ पर लाउडनेस ये सब भी बेहतर कैच करता है ये डिवाइस। तो अगर आप बाहर हो या घर पे हो, कहीं पर भी हो, यहाँ पर अगर आप Realme को यूज़ करोगे तो सामने वाले को एकदम ज़्यादा अच्छा क्लियरली सुनाई देगा, वो भी स्लाइट से मार्जिन के हिसाब से। बट हाँ, सामने वाले को सुनाए कैसा भी दे, अगर आपको अपने लिए पर्सनली नॉइस कैंसिलेशन ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है तो फिर ना नथिंग ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। हालांकि दोस्तों अगर हम कनेक्टिविटी ऑप्शंस की बात करते हैं तो दोनों डिवाइस में आपको कनेक्टिविटी अच्छा मिल जाता है। दोनों में यहाँ पर से गूगल फास्ट पेयरिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो जैसे ही आप डिवाइस को ओपन करोगे तुरंत से ये डिटेक्ट कर लेगा और उसके हिसाब से आप फिर कनेक्ट कर सकते हो। अब दोनों डिवाइसेस में ना ऐप सपोर्ट आपको डिफरेंट मिलेगा। नथिंग की बात करते हैं तो नथिंग एक्स करके ऐप आता है जिसको आप सिंपली ओपन करोगे, आपको ज्वाइन ये सब करने की जरूरत नहीं है, साइन इन ये सब करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप इसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पर से आपको पहले तो आपका नेक बैंड दिख जाएगा, बैटरी परसेंटेज कितनी है वो दिखा दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से आपको ये वाला जो बटन मिलता है इसको आप क्लिक करके स्पेशल ऑडियो इफेक्ट को ऑन ऑफ कर सकते हैं।
इसको ऑफ कर भी सकते हो आप यहाँ से। इक्वलाइजर का जो मोड आपको मिलता है इस पर आप क्लिक करके balance, more bass, more treble या वॉइस को भी आप चाहो तो इन्हेंस कर सकते हो और कस्टमाइज भी आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो दोस्तों। हालांकि मैं मोर बेस पे यूज़ करना पसंद करता हूँ। कंट्रोल्स की बात करते हैं तो जो यहाँ पर से आपको सिंगल डायल मिलता है उसको आप डबल प्रेस करके क्या कराना चाहते हो उसको आप चेंज कर सकते हैं। ट्रिपल प्रेस पे क्या करना है वो आप देख सकते हो। प्रेस एंड होल्ड पे आपको क्या करना है वो भी आप चेक कर सकते हैं। हालांकि जो नॉन कस्टमाइजेशन है वो यहाँ पर आप देख लो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से नॉइस कंट्रोल का जो ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर से नॉइस कैंसिलेशन है, ट्रांसपेरेंसी है, ऑफ भी आप कर सकते हैं और नॉइस कैंसिलेशन को मीडियम, लो या एडेप्टिव करना चाहते हैं वो यहाँ पर से आप चेंज कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से आपको अल्ट्रा बेस का ऑप्शन मिलता है जिसको आप ऑन या ऑफ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। और यहाँ पर से दोस्तों थ्री लाइंस पे आप क्लिक करके आप चाहो तो यहाँ पर से कनेक्टेड डिवाइस देख सकते हो या एक्स्ट्रा को पेयर भी कर सकते हो। और यहाँ पर से सेटिंग का जो ऑप्शन मिलता है इसमें आपको लो लैग मोड ऑन करने का ऑप्शन मिलता है। एंड लो लैग मोड अगर आप ऑन करते हो तो गेमिंग के टाइम में और जब आप वीडियो जैसा देखते हैं तो लिप सिंकिंग की जो ऑप्शन होती है ना वो थोड़ी बेहतर हो जाती है। डुअल कनेक्शन का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलता है जिसको आप ऑन कर सकते हैं और उसके हिसाब से दोस्तों आपका जो डुअल डिवाइस पेयरिंग है वो यहाँ पर से स्टार्ट हो जाएगा। फाइंड my earbuds आप कर सकते हैं, फर्मवेयर अपडेट ये सब आपको मिलेंगे और बाकी की चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हो। जहाँ तक रही बात दोस्तों रियलमी के लिए, तो आपको ना यहाँ पर Realme Link app मिलता है जिसको यहाँ पर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर ना आपको साइन इन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये चीज़ देख लेना, मेरे बहुत सारे डिवाइसेस कनेक्टेड है। तो रियलमी का जो बड्स वायरलेस थ्री है वो यहाँ पर आप देख लो। पहले तो ऊपर की तरफ से आपको बैटरी का दिखा दिया जाएगा कितना परसेंटेज है। यहाँ पर से नॉइस कैंसिलेशन आप देख सकते हैं, इसको आप ऑफ भी कर सकते हैं। ट्रांसपेरेंसी मोड भी आप ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा जो मोड स्विचिंग है वो यहाँ पर आप क्लिक करके क्या क्या करना चाहते हैं, जो लॉन्ग प्रेस होता है ना उसको अगर आप क्लिक करोगे तो क्या ये नॉइस कैंसिलेशन पे जाए, ऑन ऑफ या जो भी हो जाए। इसके अलावा दोस्तों साउंड इफेक्ट में आप यहाँ पर से देख सकते हैं, क्लिक आप करोगे तो आप देख सकते हैं original sound, pure bass, deep bass, ये सब के ऑप्शन मिलते हैं और आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ चाहो तो इक्वलाइजर पे क्लिक करके एडजस्ट भी कर सकते हैं। मैं फिलहाल प्योर बेस पे ही सुनना पसंद करता हूँ। स्पेशल ऑडियो जो है थ्री सिक्सटी वाला उसको भी आप चाहो तो ऑन कर सकते हो यहाँ से। इसके अलावा जो डायनामिक बेस है उसको भी आप ऑन कर सकते हैं, इसके लेवल को भी सेट कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों वॉल्यूम इन्हेंसर है तो इसको अगर आप ऑन कर देते हैं तो ऑब्वियसली जो वॉल्यूम है ना वो थोड़ा सा बूस्टेड होकर के सुनाई देता है। तो बाहर जाते हो आप कभी भी ना तो ये बहुत यूजफुल हो जाता है। डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन मिलता है तो मेरे डिवाइस में ये सपोर्टेड है, मैं इसे ऑन कर सकता हूँ। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से डुअल डिवाइस कनेक्शन है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर से आप गेम मोड को ऑन कर सकते हैं। कैमरा रिलेटेड सेटिंग है तो कैमरा कंट्रोल्स भी आप कर सकते हैं, डायरेक्टली क्लिक करके पिक्चर क्लिक हो जाएगा। और जो गेस्चर के कंट्रोल्स है दोस्तों वो यहाँ पर से आप चाहो तो चेक कर सकते हैं। प्ले, पॉज, ये सब जितने भी ऑप्शन है सब कुछ यहाँ पर आपको दिए जाते हैं। और ऊपर की तरफ से दोस्तों थ्री लाइन पे आप क्लिक करके फर्मवेयर अपडेट कर सकते हैं। और यहाँ पर से एक अपडेट भी आया था थोड़ी देर पहले तो हमने इसको इंस्टॉल कर लिया था। तो दोनों नेकबैंड में दोस्तों आपको इंडिविजुअल ऐप्स मिल जाते हैं। अब ये नहीं मैटर करेगा कि आप इन्हीं के ब्रांड का फोन यूज कर रहे हो या फिर नहीं करोगे तो थोड़ा फायदा तो जरूर होता है। ये सब ऐप आप नहीं भी यूज करोगे ना तो डायरेक्टली आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे आउट ऑफ बॉक्स। खैर यहाँ पर से दोस्तों लो लेटेंसी की जहां तक रही बात, मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि रियलमी में आपको लेटेंसी ना काफ़ी कम देखने को मिलती है। कंपनी ने तो ऑलरेडी बता रखा है कि यहाँ पर पैंतालीस एम एस की लेटेंसी मिलेगी। और नथिंग की बात करते हैं तो इन्होंने अपने वेबसाइट पे ना साइड में कहीं पर एकदम छोटे से अक्षरों में लिखा है कि अगर आप नथिंग के फ़ोन से ही इसे यूज़ करोगे ना तो आपको अंडर एक सौ बीस एम एस का लेटेंसी मिलेगा। अब देखो मैं आपको ना ऑनेस्टली बताऊं, लेटेंसी की बात बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आप गेमिंग वाइज भी देखते हो या वीडियोज़ ये सब देखते हैं यूट्यूब पे तो लिपसिंग ये सब जो होता है वो बहुत मैटर करता है। मतलब आपको लगेगा कि भाई लिप्स पहले हिल गया और ऑडियो बाद में आया, तो उस हिसाब से रियलमी बेहतर है। यहाँ पर आप गेम मोड ऑन करो नहीं करो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। बट नथिंग की बात करते हैं तो इसके लिए ना आपको लो लैग मोड ऑन करना ही पड़ेगा, अदरवाइज आप यूट्यूब ये सब पे वीडियोस देखोगे ना तो आपको थोड़ा लगेगा कि हल्का सा डिले होकर के आ रहा है ऑडियो, वीडियो पहले चल जा रहा है। तो लेटेंसी के मामले में अगेन रियलमी थोड़ा एज ले लेगा। तो दोनों नेक बैंड के बारे में मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दे दी। आप देखो अगर मैं ऑनेस्टली अपना ओपिनियन बताऊं तो नो डाउट आपको नथिंग अच्छा चीज एक्सपीरियंस करा रहा है, लाइक आपको ए एन सी अच्छा मिल जा रहा है, जो मल्टी फंक्शनल डायल आपको मिलता है वो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि यहाँ पर ना अलग अलग बटन्स नहीं है, मतलब रियलमी में आपको याद रखना होगा, ऊपर नीचे करना पड़ेगा, लेकिन हाँ आप यूज टू तो हो ही जाओगे। तो ये दो तीन चीज़ मुझे अच्छा लगा। बट हाँ अगर आपको ऑडियो का एक्सपीरियंस है बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, थोड़ा सा आपको ए एन सी कम भी चलेगा और आप ऑडियो का एक्सपीरियंस से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, माइक की क्वालिटी अच्छी चाहिए, लेटेंसी आपको और अच्छा चाहिए इसके अंदर, तो I think Realme ज़्यादा सेंस बनाता है। एंड अगर मैं अपना ऑनेस्ट ओपिनियन बताऊं, अगर आप एकदम ब्लंटली मुझसे पूछते हो तो रियलमी ही अच्छा मुझे फील हुआ सब चीज़ों को ध्यान में रख के। लेकिन हाँ दो तीन चीज़ है जो मैंने आपको बताया, अगर वो आपके लिए मैटर करता है तो फिर आप ये जो नथिंग का है उसको भी चेक कर सकते हैं। अब प्राइस भी देख लेना जब आप खरीदने वाले हो, क्योंकि सौ दो सौ भी ना बहुत मैटर करता है। और आप मेरे वेबसाइट पे भी जाकर के देख सकते हैं, अवेलेबल होगा तो कम प्राइस में आपको वहां पर भी अनबॉक्स्ड यूनिट मिल जाएगा। और हाँ लास्ट में अगेन मैं बोलना चाहूँगा कि ये वीडियो बिल्कुल स्पॉन्सर्ड नहीं था, जो भी एक्सपीरियंस मैंने किया है वही एकदम आपके सामने एज it is मैंने रख दिया है। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अनबॉक्सिंग देखना होगा इंडिविजुअल तो देख लेना क्लिक करके, बाय करना है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। कोई डाउट है कमेंट करके पूछ लो यार। और वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। तो चलो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.